दोस्तों, पूज्य गुरुजी ने 22 जन्वरी अयोध्या में भगवान श्रीराम की प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन करने योग्य कुछ ऐसे विशेश उपाय बताएं हैं, जो उन्होंने आज तक कभी नहीं बताया. 22 जन्वरी भगवान श्रीराम की प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन महिलाएं बिना किसी को बताएं, चुप चाप घर के नमक के डिब्बे में डाल दें. यह एक छोटी सी चीज जीवन सुखों से भर जाएगा. जीवन भर इतना पैसा आएगा, संभाल नहीं पाओगे. ऐसा म यह दिन बहुत विशेश होने वाला है. और इस विशेश दिन पर पूज गुरु जी ने कुछ ऐसे विशेश उपाए बताएं हैं, जिन्हें अगर आप कर लेते हैं, तो यकीन मानिये दोस्तों, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा. आपको यह उपाए सिर्फ ए विशेश उपाए इस दिन जरूर करना है, क्योंकि ऐसा मौका फिर दोबारा कभी नहीं आएगा. तो चलिए जानते हैं इस विशेश उपाए के बारे में. लेकिन उससे पहले एक विनती है कि अगर आप चैनल पर नए हैं, तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य क करें, उसके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं देना, दोस्तों. पूज्य गुरु जी ने अभी अपनी दो दिन पहले की शिव महापुरान की कथा में एक ऐसा विशेश उपाए बताया है, जो उन्होंने आज तक अपनी किसी भी कथा में नहीं बताया. पूज्य गुरु जीवन के हर कश्टों से हर दोश से चाहे हो. वास्तु दोश, शनी दोश सबसे तुरंत मिल जाएगी, आपको मुक्ति माता लक्ष्मी जी का मिलेगा ऐसा आशीरवाद, जिसके बाद आपके जीवन में होगी, धन की वर्षा बन जाओगे. आप करोडपती दोस्तों, सबसे पहले कमेंट बॉक्स में जाकर के हमको ये बता, क्या आपने अलग से अपने घर पर एक डिब्बे में नमक भर कर रखा है, कि नहीं रखा है, और दोस्तों अगर नहीं रखा है, तो आज ही जाकर के एक डिब्बा तुरंत ले आए, और उस उसमें नमक भर घर में अलग से रख लें, क्योंकि आज के इस वीडियो में, जिस उपाय के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, उसमें सिर्फ आपको नमक के डिब्बे में सही मुहूर्थ पर एक गुप्त चीज को छुपाना है, और इस बात की हमको 100% गारंटी देते है कि जैसे ही आप तंत्र शास्त्र के अनुसार, उस गुप्त चीज को नमक के डिब्बे में छुपा आएंगे, रखेंगे तो मानकर चलिए, इस उपाय को करने के बाद, न केवल आपको आपकी जन्म जन्मांतर की गरीबी परेशानी, कश्ट वास्तु दोश और सभी तरह की समस्या से दूर हो जाएंग, राहु दोश, पित्र दोश, मंगल दोश, बयानकर से, भयंकर, शनी दोश और दोस्तों, यहाँ पर सबसे अहम है, काल सर्प दोश, जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाये से शीग्र ही दूर हो जाता है, दोस्तों, नमक का यह उपाये हम भी जरूर करते हैं, शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे, नमक का यह उपाये आपकी काया पलट कर रख देगा, भगवान शिवजी आपसे प्रश्न हो जाएंगे, माता पार्वती, दोनों हाथों से धन की वर्शा करेंगे, साक्षातकार का हाल भी कुछ नहीं कर पाएग इस उपाये से कंगाल भी हो जाएंगे, धनी और दिन दुगनी रात चोगुनी होगी, तरक्की दोस्तों, नमक में ऐसा क्या है जो शीग रही किसी भी व्यक्ति को रंक से राजा बना देता है, महाधमनी बना देता है, नमक में ऐसा क्या है जो धन दौलत को तेजी से खीच काम करता है, अगर आप नमक के पीछे की पड़ताल करेंगे और इसकी असलियत को जान लेंगे तो आप भी हो जाएंगे, धनवान दोस्तों, सबसे अहले तो आपको बता दें, यह उपाये इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं, और देखिए, दोस्तों भरोसे पर ये दुनिया कायम है, अगर भरोसा नहीं, यह दुनिया भी कबकी नश्ट हो चुकी होती, दोस्तों पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है, नमक न केवल हमारे भोजन क अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर भी खराब हो सकता है। तो वह कभी भी करोणपती बन सकता है। नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित है। अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तोर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है। वह शीग्र ही धनी हो सकता है। नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है परंतु दोस्तों याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। दोस्तों भगवान शिव का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें। हर हर महादेव दोस्तों सबसे पहले जो उपाय हम आ पितरडोष, मंगल दोष, भयंकर से भयंकर शणी दोश और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है। कालसर्प दोष, जो की वहभी मात्र इस नमक के उपाय से शीगर ही दूर हो जाता है। दोस्तों नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं। शत प्रतिशत आप धन्वान हो झ नमक का यह उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा। भगवान भोले नात आप से हो जाएंगे। के पीछे की पड़ताल करेंगे और इसकी असलियत को जान लेंगे तो आप हो जाएंगे। धनवान दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें, यह उपाय इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि भरोसे से ही इश्वर को पाया जा सकता है। और भरोसा ही आपकी सच्चाई है, भरोसा ही आपकी ताकत भी है। अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिया, तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे, क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं। और देखिए, दोस्तो भरोसे पर यह कायम है, अगर भरोसा नहीं तो यह दुनिया भी कब की नश्ट हो चुकी होती। दोस्तों पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है। नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है। नमक न जाने कितने अंगिनत फायदे हमें देता है। अग नमक के अंदर पॉजिटिव उर्जा का भंडार भरा हुआ है। नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर न जाने कितने ही ऐसे राज छुपा कर बैठा है। अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करोड़ पती बन सकता है। नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं। अगर जो मनुष्य कर ले या अपना लें तो वह निश्चित तौर निगरीबी को दूर कर सकता है। वह शीग्रही धनी हो सकता है। नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है। परन्तु याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। दोस्तों भगवान भोले नात का जैकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें। हर हर महादेव दोस्तों सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं वो आपकी काया पलट कर रख देगा। आपको पूरी तरह से धनी बना देगा। दोस्त कहते हैं इस उपाय को करने के बाद कभी किसी से कहना नहीं चाहिए, बिलकुल अपना काम करने के बाद आप अपने जीवन को बदलते हुए देखे, ये उपाय करके मेरे साथ कई ऐसे लोग जुड़े हैं जिनका जीवन पूरी तर करके बता दें, आपको तुरंत लाब हो जाएगा। दोस्तों आप जानते हैं नमक का दूसरा उपाय, दोस्तों किसी भी दिन चाहे सोमवार का दिन हो या रविवार का यह उपाय किसी भी हाल में कर सकते हैं, तुरंत ही फल प्रदान करता है। यह उपाय आपकी सभी इच् एक पैकेट टाटा, नमक 100 ग्राम सरसों का तेल और पानी की बोतल इन सभी सामग्रियों को एकत्रित कर लें। ये उपाय इतने सारे लाब हासिल कराता है जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते। चाहे आपके कितने ही पुराने गरीबी ही क्यों ना मात्र इस उपाय को करने से दूर हो जाती है। दोस्तों ये उपाय में भी जरूर करता हूँ और मुझे लाब पूर्ण हासिल हुआ है। ये उपाय कभी किसी को बता करना करें। चुपचाप करें। जो हमने आपको सामग्री बताई है। वह एक तरह की आपके लिए जड़ी बूटियां हैं। इन में से कोई भी सामग्री में न हो। सभी सामग्री पूरी होनी चाहिए। इससे आपका कभी अमंगल नहीं होगा। आप जिस भी काम में हाथ लगाएंगे वह सफल हो जाएगा। कर्ज भी छूमंतर गाए। हो जाएगा। ये उपाय में जरूर आप भी एक बार आजमा कर जरूर देखें। ये कार्य करने से मुझे बहुत कुछ हासिल हुआ है। ये सौ प्रतिशत सच है। दोस्तों, विदेशी लोग हाथों से नमक गिरने से अशुभ ज्योतिश शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नामों को अगर आप किसी स्टील या लोहे के बरतन में रखते हैं, तो ये चंद्र और लोहे करनी का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यहां तक कि आप कंगाल भी हो सकते हैं। यह रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पातर में भी भूलकर भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सदैव कांच के पातर में ही रखना चाहिए, बहुत ही शुभ माना जाता है, जब को व्यक्ती नमक और लोहे के बरतन में या प्लास्टिक के बरतन में रख देता है, तो उसे गरीबी का सामना करना पड़ता है, चंदर और सैनी नाराज हो जाते हैं, दोस्तों में अकसर खाने में नमक कम हो जाता है, और तब पैसी स्थिती में थोड़ा नमक लेकर खाने में डालते हैं और बाकी फेंक देते हैं, जो कि बहुत ही अशुभ माना जाता, नमक का गिरना बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता, बोल जो क्रेन और रोमानिया जैसे देशों में इसे दुरभाग्य और भी का सूचक माना जाता है, भारत ने इसका गिरना बहुत ही माना गया है, नमक को गिराने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं, जिसके कारण देवी लक्ष्मी भी साथ छोड़ देती है, और आजीवन आपको गरीब रहना पड़ता, इसलिए नमक की कद्र करें, दोस्तों औ और उधार कभी किसी का नमक नहीं खाना चाहिए, कहते हैं नमक का हक अदा करना है, इसलिए भी किसी का नमक उधार मांग कर नहीं खाना चाहिए, इससे उल्टा आपके बुरे दिन शुरू हो सकते हैं, नमक सदैव धन दे कर ही खरीदना चाहिए, इससे आपका चंद्र, औ और अगर आप गलती से भी किसी का नमक खाकर भूल गए हैं, तब भी आपको शनिदेव के प्रकोप का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों और शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि शाम के समय कभी किसी से नमक नहीं चाहिए और नहीं देना चाहिए। आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं, तो आपके की सुख सम्रिद्धी ही चली जाती है। साथ ही साथ नमक लेने वाला भी बरबाद हो जाता है। इसी लिए शाम के समय नमक नहीं लेना। दोस्तों और नमक मिले। पानी से पोछा लगाने से घर में जितनी भ दोपहर में जब कोई व्यक्ति घर की साफ सफाई करता है तब इससे घर में लक्षमी नहीं, लक्षमी वास हो जाता है। तब भला माता लक्षमी आपके घर में प्रवेश करेगी। आपने तो के आने का मार्ग ही बंद कर दिया है। इसी लिए सवेरे सवेरे दर्वाजा जरूर खोल दें और साफ सफाई कर लें। कागज में लपेट कर उसकी नजर उतारी। नजर लग गई हो। सर के उपर से साथ बार घुमाएं और चुप चाप किसी अगनी में जला दें। अगनी आप किसी पात्र में घर में ही जलाएं दोस्तों। आप यकीन नहीं, एक मिनट में सारी नजर उतर जाएगी। ये कामूली इंसान है। ये उपाए बुरी नजर को को सो दूर रखता है। लाजमी है। जब आपके उपर नजर ही नहीं होगी तब आप कामयाभी की ओर बढ़ेंगे। क्योंकि नजर लगने से हम कुछ नहीं कर पाते हैं। इसलिए इसका उतरना भी है। जरूरी दोस्तों ह सोते समय तक ये के नीचे नमक रखकर सोने से जितनी भी आपके अंदर नेगेटिव पूजा होगी ये उसको अपने अंदर सोख लेता है। और आप सुबह के समय एक आनंद दायक जीवन को महसूस करते हैं। जब आप सोते समय तक लिए के नीचे नमक रखें तो काले कोड़े में बांध कर रखें। फिर इसे संभाल कर दोस्तों चाय में नमक नहीं डालना चाहिए। बहुत ही अशुभ माना जाता है। चाहे में नमक डालकर पीने से आपके शरीर में कई घातक बीमारी बन पड़ती है। इससे आपका खून धीरे-धीरे जलने लगता है। कम होने लगता है। आपकी हड़ियां कमजोर होने लगती है। जाय में नमक कभी न डालें। इससे आपकी मृत्यू भी हो सकती है। दोस्तों खास कर शनिवार के दिन नमक का दान करना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। इससे व्यक्ति के सभी नवग्रह शां इससे का शरीर नमक के साथ भूल सकता है। आपका खून सूख सकता है। आपको हृदय रोग बीमारी हो सकती है। शुगर की बीमारी हो सकती है। आपके पेट में पथरी हो सकती है। आप अपनी आँखों की रोशनिक हो सकते हैं। ज्यादा खाने से आपकी हड़ियों का स शीरवाद बना रहता है। आप सच्चे दिल से माता लक्षमी को अपने घर पर बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता की धन्यवाद।